साथियों नमस्कार, आपका अपने चैनल Techno Master RT में एक बार फिर से स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारे आने वाली वीडियोस आपको समय समय पर मिलते रहें। जैसा कि हम जानते हैं कि mahanideshak school शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय द्वारा पूर्व में ही यूट्यूब सेशन के माध्यम से या आदेशों के माध्यम से बता दिया गया था कि जो उत्तर प्रदेश basic shiksha parishad द्वारा संचालित परिषदीय विद्यालय हैं उनमें पंजिकाओं का डिजिटाइजेशन किया जाना है। जो रजिस्टर होंगे उनको ऑनलाइन किया जा रहा है और इसके संबंध में आदेश है। इसमें mahanideshak school शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय द्वारा इन सात जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों के लिए आदेश जारी हुआ है। इन सात जनपदों के लिए लखनऊ, हरदोई, लखीमपुर खीरी, रायबरेली, सीतापुर, उन्नाव, श्रावस्ती, इन सात जिलों में ये जो पंजिकाएं हैं इनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। यह आदेश 10 नवंबर 2023 को जारी हुआ है। इस आदेश में परिषदीय विद्यालयों में पंजिकाओं के डिजिटाइजेशन के संबंध में कहा गया है। इसमें 14 अगस्त 2020 को जो आदेश जारी हुआ था टाइम एंड मोशन के लिए, उस आदेश का जिक्र किया गया है, जिसमें टाइम एंड मोशन स्टडी के आधार पर शैक्षणिक कार्यों के लिए समयावधि एवं अन्य कार्यों के साथ साथ विद्यालय स्तर पर व्यवहृत की जाने वाली पंजिकाओं के संबंध में सुसंगत दिशा निर्देश प्रदान किए गए। इसी के आगे इसमें 20 जुलाई 2023 के आदेश का भी संदर्भ ग्रहण करने की बात कही गई है, जिसमें basic shiksha parishad के अधीन संचालित परिषदीय विद्यालयों हेतु निर्धारित 12 पंजिकाओं के डिजिटाइजेशन कराने का निर्णय लिया गया था। टाइम एंड मोशन स्टडी के संबंध में निर्गत शासनादेश में उल्लिखित पंजिकाओं में से शिक्षक डायरी को छोड़कर पूर्व में समेकित की गई आय व्यय पंजिका एवं चेक इश्यू पंजिका सहित निम्नांकित विवरण अनुसार 12 पंजिकाओं का रियल टाइम उपयोग करने के उद्देश्य से इन पंजिकाओं का डिजिटाइजेशन किया जा रहा है। कौन सी 12 पंजिकाएं हैं इसके बारे में देख लेते हैं। उपस्थित पंजिका, प्रवेश पंजिका, कक्षावार छात्र उपस्थित पंजिका, एमडीएम पंजिका, समेकित निःशुल्क सामग्री वितरण पंजिका, स्टॉक पंजिका, आय व्यय एवं चेक इशू पंजिका, बैठक पंजिका, निरीक्षण पंजिका, पत्र व्यवहार पंजिका, बालगणना पंजिका, पुस्तकालय एवं खेलकूद पंजिका। ये 12 प्रकार की जो पंजिकाएं हैं इनको ऑनलाइन किया जा रहा है। ये क्यों ऑनलाइन किया जा रहा है? क्योंकि पंजिकाओं के सरलीकरण तथा टेक्नोलॉजी आधारित डिजिटल माध्यम से व्यवहृत किए जाने हेतु prerna portal पर digitalregisters नाम से एक मॉड्यूल इसके लिए विकसित किया गया है। इसमें आगे कहा गया है कि जो ये पंजिकाएं, जो 12 पंजिकाएं इनका डिजिटाइजेशन किया जा रहा है, इसके लिए digitalregisters नाम से एक मॉड्यूल जो है prerna portal पर वो जारी किया जा चुका है। तो अभी कहा गया है कि वर्तमान में जो प्रयुक्त की जा रही जो भौतिक पंजिकाएँ हैं इनके अनुरूप ही जो ये डिजिटल पंजिकाएँ हैं इनका प्रारूप तैयार किया गया है और इसी अनुसार समस्त प्रविष्टियाँ डिजिटल प्लेटफॉर्म पर अंकित की जाएंगी।
तो जो बारह पंजिकाएँ हैं उसके बारे में नीचे एक एक करके दिया गया है कैसे कैसे करना है, तो आइए देख लेते हैं। इसमें सबसे पहले उपस्थित पंजिका के बारे में कहा गया है कि डिजिटल उपस्थित पंजिका में विद्यालय में कार्यरत समस्त अध्यापकों द्वारा प्रतिदिन अपनी उपस्थित विद्यालय आगमन प्रस्थान का समय अंकित किया जाएगा। दूसरा है कि विभाग द्वारा परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों के लिए जो दो लाख नौ हज़ार आठ सौ तिरसठ टैबलेट उपलब्ध कराए गए हैं, विभाग द्वारा टैबलेट उपलब्ध कराए जाने तक पंजिकाओं के समस्त अध्यापकों कार्मिकों द्वारा prerna portal पर दर्ज कराए गए अपने मोबाइल नंबर से अपनी उपस्थित प्रतिदिन अंकित की जाएगी। यानी जब तक टैबलेट आप लोगों को नहीं मिल जाते हैं तब तक ये जो prerna portal पर उपस्थित जो दर्ज की जाएगी ऑनलाइन, ये आपके अपने जो मोबाइल नंबर है रजिस्टर्ड है जो prerna portal पर, उसके द्वारा की जाएगी। उसके बाद जो उपस्थित होगी उसको प्रधानाध्यापक द्वारा प्रमाणित किया जाएगा। इसमें आगे समय की बात की जा रही है। समय के बारे में कहा गया है कि एक अप्रैल से तीस सितंबर जो कि गर्मी का टाइम होता है, उस समय सात पैंतालीस से आठ बजे तक आने का समय और विद्यालय छोड़ने का समय दो पंद्रह से दो तीस तक किया जाएगा। अगर आपकी छुट्टी दो बजे होती है तो आप पंद्रह मिनट बाद यानी दो पंद्रह से ढाई बजे तक उपस्थित आप अपनी दर्ज करेंगे। दिनांक एक अक्टूबर से इकतीस मार्च के बीच में क्या है, इसमें दिया गया है कि जो आठ पैंतालीस से नौ बजे तक आप विद्यालय आगमन की उपस्थिति दर्ज कर पाएंगे और आप विद्यालय से जाने की उपस्थिति जो है तीन पंद्रह से साढ़े तीन तक कर पाएंगे। आगे इसमें दिया गया है मोबाइल टैबलेट को जियो फेंसिंग के माध्यम से पहचाना जाएगा तथा पोर्टल पर उपस्थित दर्ज करते समय अध्यापक या प्रधानाध्यापक को विद्यालय परिषद में उपस्थित रहना अनिवार्य होगा। विद्यालयों में कार्यरत समस्त शिक्षकों एवं स्टाफ की उपस्थिति का ऑनलाइन प्रमाणीकरण प्रधानाध्यापक द्वारा किया जाएगा। तो प्रवेश पंजिका के बारे में कहा गया है कि बच्चों के नामांकन के समय संपूर्ण विवरण इसमें दर्ज किया जाएगा, जैसे नाम, लिंग, जन्म तिथि, माता पिता का विवरण, आधार संख्या आदि इस पंजिका में अंकित किया जाएगा छात्र का। और छात्र विवरण पंजिका को प्रेरणा डीबीटी ऐप के माध्यम से भरा जाएगा या अपडेट किया जाएगा। बच्चों का prerna portal पर नामांकन करने पर सिस्टम द्वारा एक यूनिक पहचान संख्या प्रदान की जाएगी, जिसे प्रधानाध्यापक द्वारा डिजिटल पंजिका में अंकित किया जाएगा। अंतिम कक्षा उत्तीर्ण व अन्यत्र विद्यालय हेतु स्थानांतरण प्रमाण पत्र यानी टीसी निर्गमन का विवरण भी डिजिटल प्रवेश पंजिका में अंकित किया जाएगा। आइए इसके बाद बात कर लेते हैं छात्र उपस्थित पंजिका के बारे में। जो छात्र उपस्थित पंजिका है उस पंजिका में विद्यालय में अध्ययनरत जो भी बच्चे हैं उनकी दैनिक उपस्थिति अंकित की जाएगी। अध्यापकों द्वारा बच्चों की उपस्थिति स्मार्टफोन या टैबलेट के माध्यम से पोर्टल पर निम्न अनुसार अंकित की जाएगी। जो एक अप्रैल तीस सितंबर जो गर्मी का टाइम होता है उस समय बच्चे की जो प्रातः उपस्थिति दर्ज की जाएगी वो आठ बजे से नौ बजे तक की जाएगी। और अभी जो ठंडी का समय चल रहा है दिनांक एक अक्टूबर से 31 मार्च तक जो ये टाइम रहेगा, इसमें बच्चों की उपस्थित प्रातः 9 बजे से 10 बजे के बीच में आपको उपस्थित दर्ज करनी होगी ऑनलाइन। आगे इसमें एमडीएम पंजिका के बारे में बात कही गई है। तो एमडीएम पंजिका में जैसा कि हम जानते हैं कि लाभार्थी संख्या, मेनू, खाद्यान्न, परिवर्तन लागत आदि का विवरण दिया जाता है, तो वो यथा स्थान पर अंकित किया जाएगा। प्रतिदिन मध्याह्न भोजन के उपरांत उक्त पंजिका अनिवार्य रूप से अद्यतन की जाएगी, यानी आप उसमें रोज़ का रोज़ आप उसमें डाटा भरेंगे। दिनांक एक अप्रैल से तीस सितंबर तक, यानी गर्मी के टाइम आप जो है पंजिका को दोपहर बारह बजे तक भर लें। और जो ठंडी का टाइम होता है, यानी एक अक्टूबर से इकतीस मार्च के बीच आप डेढ़ बजे तक पंजिका को अपडेट कर लें, यानी पंजिका में अपना डाटा मध्याह्न भोजन पंजिका, मध्याह्न भोजन का वो आप अपडेट कर लें। आगे निःशुल्क सामग्री वितरण पंजिका के बारे में कहा गया है। इस पंजिका में बच्चों को प्रदान की जाने वाली समस्त निःशुल्क जो भी सामग्री है वो अंकित की जाएंगी, जैसे पाठ्य पुस्तकें हैं, कार्य पुस्तिकाएँ आदि। बच्चों को सामग्री दी जाएगी उसी समय पंजिका को आप अपडेट करेंगे। बच्चों के शैक्षणिक स्तर के मूल्यांकन के पश्चात रिपोर्ट कार्ड के वितरण का विवरण भी उक्त पंजिका में यथास्थान अंकित किया जाएगा। आगे है स्टॉक पंजिका। स्टॉक पंजिका के बारे में कहा गया है कि डिजिटल स्टॉक पंजिका में विद्यालय की संपूर्ण परिसंपत्तियों, वस्तुओं, सामग्रियों आदि का विवरण अंकित किया जाएगा। पंजिका में क्रय क्रय की गई सामग्री का विवरण, जैसे सामग्री का नाम, प्रकार, व्यय, धनराशि, एजेंसी संस्था का नाम आदि अंकित किया जाएगा। इस पंजिका में किसी वस्तु के क्रय या प्रयोग किए जाने पर पंजिका को अपडेट किया जाएगा। प्रधानाध्यापक द्वारा सुनिश्चित किया जाएगा कि डिजिटल स्टॉक पंजिका अद्यतन हो, यानी अपडेट हो और अंकित समय, अंकित समस्त सामग्री विद्यालय के उक्तानुसार उपलब्ध हो। स्टॉक पंजिका के डिजिटल प्रारूप के साथ ही भौतिक पंजिका भी व्यवहृत की जाएगी, यानी आपको डिजिटल पंजिका को तो अपडेट करना है, साथ में जो आपकी भौतिक पंजिका होगी उसको भी आपको अपडेट करके रखना है, यानी यानी दोनों प्रकार से आपको रजिस्टर्स को अपडेट रखना होगा। आय व्यय एवं चेक इशू पंजिका के बारे में, उक्त पंजिका में विद्यालय में विभिन्न स्रोतों से प्राप्त आय एवं व्यय का विवरण किया जाएगा। इस पंजिका को तीन भागों में बांटा गया है, M D M, S M C और अन्य। प्राप्त धनराशि विवरण वाले भाग में प्राप्त धनराशि का विवरण, बैंक का नाम, प्रेषणकर्ता, प्राप्ति का दिनांक तथा मद का नाम अंकित किया जाएगा। व्यय में धनराशि, चेक संख्या एवं तिथि, बैंक का नाम, कार्यदायी संस्था का नाम तथा अन्य विवरण अंकित किया जाएगा। उक्त पंजिका में व्यय धनराशि से संबंधित अभिलेख अपलोड किए जाएंगे। आय व्यय एवं चेक इशू पंजिका के डिजिटल प्रारूप के साथ ही भौतिक पंजिका भी व्यवहृत की जाएगी, यानी इसमें भी जो है इसकी डिजिटल जो पंजिका रहेगी वो तो रहेगी ही, साथ में जो भौतिक रूप से जो पंजिका आपके स्कूलों में है उसको भी आपको अपडेट करके रखना होगा। अभी ये इसलिए है क्योंकि अभी ये सात जनपदों के लिए अभी ये ट्रायल शुरू किया गया है। अगर ये ट्रायल सफल रहता है, कोई इसमें जो अपडेशन होती है वो अपडेट करने के बाद जब ये क्लियर हो जाएगा, जब पूरी तरीके से वर्क करने लगेगा, तो सभी जनपदों के लिए ये चीज़ लागू कर दी जाएगी। इसीलिए अब इस आदेश में डिजिटल अपडेशन के साथ साथ भौतिक पंजिकाओं को भी साथ में अपडेट रखने के लिए बोला गया है। आगे आइए बात करते हैं बैठक पंजिका के बारे में। उक्त पंजिका में विद्यालय में गठित विभिन्न समितियों जैसे विद्यालय प्रबंध समिति, शिक्षक अभिभावक संघ, माता समूह आदि की बैठक का एजेंडा, कार्यव्रत, फोटोग्राफ तथा उपस्थित सदस्यों का विवरण अंकित किया जाएगा। उक्त के अतिरिक्त मीना मंच गठन, बाल संसद गठन, रसोईया चयन की कार्यवाही संबंधित समस्त विवरण भी अंकित और अपलोड किया जाएगा। विद्यालय में आहूत बैठकों के उपरांत उक्त डिजिटल पंजिका को अद्यतन किया जाएगा। बैठक संपन्न होने के पश्चात अनिवार्य रूप से हेडमास्टर द्वारा इसको 24 घंटे के अंदर अपडेट किया जाएगा। निरीक्षण पंजिका के बारे में विद्यालयों के निरीक्षण पंजिका भौतिक रूप से ये अपडेट की जाएगी। पत्र व्यवहार पंजिका उच्च उक्त पंजिका में विद्यालय से संबंधित जो निर्गत और प्राप्त पत्र होते हैं उनका विवरण अंकित किया जाएगा, जैसे जिसमें पत्रांक, दिनांक एवं सचित विवरण भी अंकित किया जाएगा। नियमित रूप से आपको अपडेट करना है इसको भी। बाल गणना पंजिका की समस्त प्रविष्टियाँ शारदा prerna portal पोर्टल पर अंकित अपडेट की जाएंगी। उक्त पंजिका में विद्यालय के सेवित क्षेत्र के छः से चौदह वय वर्ग के समस्त बच्चों का विवरण अंकित किया जाएगा। आगे पुस्तकालय एवं खेलकूद पंजिका के बारे में कहा गया है। उक्त पंजिका के दो भाग हैं, पुस्तक आवंटन का विवरण एवं खेलकूद सामग्री का विवरण। पंजिका में पुस्तकालय एवं खेलकूद सामग्री वाले भाग में अंकित प्रविष्टियों के अनुसार विवरण अंकित किए जाएंगे। उक्त पंजिका को नियमित रूप से अपडेट किया जाएगा। आगे इसमें लास्ट में दिया गया है, उक्त समस्त पंजिकाएं पायलट आधार पर उपर्युक्त उल्लिखित सात जनपदों के समस्त प्राथमिक विद्यालय, उच्च प्राथमिक विद्यालय, कंपोजिट एवं कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों में 20 नवंबर 2023 से डेट ध्यान रखने वाली बात है कि इसी महीने से ये भौतिक एवं डिजिटल दोनों रूपों में अपडेट की जाएगी। यानी आपको दोनों रूपों में आपके रजिस्टर सुरक्षित रखने हैं, अपडेट करने हैं, भौतिक रूप से और डिजिटल रूप से भी। राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा उक्त जनपदों के खंड शिक्षा अधिकारियों, एसआरजी, एआरपी एवं जिला समन्वयक प्रशिक्षण एमआईएस को डिजिटल पंजिकाओं के प्रयोग के संबंध में ऑनलाइन माध्यम से प्रशिक्षण भी प्रदान किया जाएगा। अतः निर्देशित किया जाता है कि उपर्युक्त निर्देशानुसार प्राथमिकता के आधार पर कार्यवाही सुनिश्चित करें तथा समस्त संबंधित को अपने स्तर से ससमय निर्देशित करते हुए नियमित रूप से अनुश्रवण करना सुनिश्चित करें। भवदीय vijay kiran anand, राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय। तो यह आदेश था जो चौदह पंजिकाएं पहले कही गई थी कि चौदह पंजिकाएं ही रखी जाएंगी विद्यालय में, जिसमें से बारह पंजिकाओं को अपडेट करने के बारे में, ऑनलाइन अपडेट करने के बारे में कहा गया है। यानी ऑनलाइन रोज़ आप जो बारह पंजिकाएँ हैं उनको आप अपडेट रखेंगे, उनमें आप डाटा जो भी आपको फिट करना है, डाटा आपको डालना है, वो आप रोज़ पर डे आप डालेंगे, जिसमें चाहे वो उपस्थित पंजिका हो, चाहे बालकों की उपस्थित पंजिका हो, चाहे एमडीएम पंजिका हो या पत्र प्रहार पंजिका हो, कोई भी पंजिका है उसको आपको अपडेट रखना है और साथ में इसको भौतिक रूप से भी अपडेट रखना है, क्योंकि अब ये ट्रायल किया जा रहा है। अगर ये ट्रायल में सफल होता है तो बाकी सभी पचहत्तर जनपदों के लिए यह आदेश लागू हो जाएगा। तब शायद आगे ये भौतिक पंजिकाओं का काम न रहे, सिर्फ आपको ऑनलाइन पंजिकाओं को ही भरना होगा। तो तब तक के लिए आपको ये दोनों यानी भौतिक पंजिकाएँ आपकी जो भी हैं, रजिस्टर आपके स्कूल में जो भी हैं उनको भी अपडेट करना है और ऑनलाइन माध्यम से भी जो ये पंजिकाएँ दी गई हैं आपको मॉड्यूल में, इसको भी आपको अपडेट रखना है, आपका डाटा रोज़ इसमें देना है। तो ये छोटी सी अपडेट थी आपके लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। धन्यवाद।